Hello friends, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ने वाले हैं फ़र्स्ट क्लास का ही चैप्टर वन जिसका नाम है Shapes and space. इस चैप्टर में हमें different different shapes and space के बारे में पढ़ना है। Shapes and space इस चैप्टर में सबसे पहला टॉपिक है हमारा इनसाइड आउटसाइड। इनसाइड का मतलब है अंदर और आउटसाइड का बाहर। इस कंसेप्ट को समझने के लिए यहाँ एक छोटी सी स्टोरी दी गई है जिसकी हेल्प से बच्चे इजीली इस कंसेप्ट को समझ पाएंगे। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। The Arab and his camel. अरब और उसका camel. It was a cold winter day. यह सर्दी का बहुत ठंडा दिन था। The Arab was travelling on the camel back. और जो अरब था वो ट्रेवल कर रहा था किसके बैक पर? कैमल के बैक पर। At night the Arab pitch his tent. रात को उसने क्या किया? एक टेंट लगा लिया। एंड वेंट इनसाइड इट. और उसके अंदर चला गया। द कैमल वाज आउटसाइड. और कैमल कहाँ रह गया? बाहर। अब दोनों कैमल और अरब आपस में बात कर रहे हैं। क्या? कैमल कहता है सबसे पहले, may I put my neck inside? क्या मैं अपनी नेक को अंदर ला सकता हूँ? It is too cold outside. बाहर क्या है? बहुत सर्दी है। अरब कहता है ओके, ठीक है, you may put your neck inside. तुम अपनी नेक को अंदर ला सकते हो। अब कैमल कहता है may I put my front leg inside? क्या मैं अपने आगे वाले पैर को अंदर ला सकता हूँ? It is too cold outside. बाहर बहुत ठंड है। अरब कहता है okay, you may put your front leg inside. ठीक है, तुम अपने आगे वाला पैर अंदर ला सकते हो। उसके बाद कैमल फिर बोला कैन आई कम इनसाइड? क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? It is too cold outside. बाहर बहुत सर्दी है। ओह no, the tent is too small for both of us. अब कौन बोल रहा है? अरब। अरे नहीं, ये टेंट बहुत छोटा है हम दोनों के लिए।
उसके बाद कैमल क्या कहता है? So I am coming inside and go outside. तो मैं अंदर आ जाता हूँ और तुम बाहर चले जाओ, समझे? अब है हमारा चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है बिगर स्मॉलर। बिगर है यहाँ पर बड़ा और स्मॉलर छोटा, मतलब दोनों में से बड़ा और दोनों में से छोटा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, दो पिक्चर दी हैं, उसमें से आपको बिगर जो है उसको टिक करना है। तो देखिए दो पिक्चर में से बड़ा कौन दिखाई दे रहा है आपको, कौन सी पिक्चर बड़ी है, वन या टू? ये है बिगर, तो इस पे हम टिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पिक्चर देखिए, लीफ वाली, इसमें से टिक द स्मॉलर. स्मॉलर मतलब दोनों में से छोटी कौन सी है, तो स्मॉलर हमारी देखिए ध्यान से ये स्मॉलर है तो इस पर टिक करते हैं। और अब थर्ड पिक्चर पे देखिए, इनमें से स्मॉलर कौन है, दोनों में से दो एनिमल्स दिखाई दे रहे हैं आपको यहाँ पर, दोनों में से स्मॉलर को टिक करना है, तो स्मॉलर है ये, इसलिए इस पर टिक करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है टिक द स्मॉलर टायर. इन दोनों टायर में से छोटा कौन सा है, तो देखिए पिक्चर वन में जो दिया है वो टायर हमारा छोटा है, इसलिए इस पर टिक करेंगे। अब है हमारा next topic biggest smallest. Biggest का मतलब है सबसे बड़ा और स्मॉलेस्ट का सबसे छोटा। तो इसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट जो पिक्चर्स दी हुई हैं उसमें से जैसा भी क्वेश्चन दिया होगा, अगर स्मॉलेस्ट चूज़ करना है तो सबसे छोटा और बिगेस्ट चूज़ करना है तो सबसे बड़ा टिक करना है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, टिक द स्मॉलेस्ट ट्री. तो इन तीनों ट्री में से हमें सबसे छोटा ट्री कौन सा दिखाई दे रहा है, नंबर वन, नंबर टू या नंबर थ्री? तो सबसे छोटा ट्री आप सब पहचान सकते हैं, देखिए कौन सा है, ये नंबर वन। नेक्स्ट पिक्चर देखिए, टिक द बिगेस्ट एनिमल. जो तीन एनिमल दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर, उनमें से आपको सबसे बड़ा टिक करना है। तो सबसे बड़ा एनिमल कौन सा दिखाई दे रहा है? एलिफेंट। वेरी गुड, ये है बिगेस्ट एनिमल।
नेक्स्ट पिक्चर देखिए, टिक द स्मॉलेस्ट फ्रूट. जो आपको फ्रूट दिखाई दे रहे हैं थ्री डिफरेंट डिफरेंट, इनमें से सबसे छोटा फ्रूट कौन सा है? ये cherry. Very good. Next picture, tick the biggest bubble. तो यहाँ पर काफ़ी सारे बबल्स दिखाई दे रहे हैं आपको, फाइव बबल्स। इनमें से सबसे बड़ा बबल कौन सा है? ये वाला। Very good. अब हमारे नेक्स्ट टॉपिक क्या है? टॉप बॉटम। टॉप मीन्स ऊपर, बॉटम मीन्स नीचे। तो यहाँ सबसे पहले जो पिक्चर दी हुई है इसमें आप देखिए, सबसे पहले यहाँ झूले पर बच्चे खेल रहे हैं। तो ये बच्चा क्योंकि ऊपर है तो ये होगा टॉप पर, और ये नीचे है इसलिए ये कहलाएगा बॉटम पर। इसी तरह इस पिक्चर में देखिए, यहाँ पर इस ट्री पर एक स्पैरो बैठी हुई है ऊपर, तो ये कहाँ है? टॉप पर। और जो ये कैट है ये कहाँ है? बॉटम पर। तो समझ में आया? टॉप मतलब ऊपर, बॉटम मतलब नीचे। तो चलिए यहाँ पर दो हमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं टिक द करेक्ट ऑप्शन के लिए। तो यहाँ पर ये पिक्चर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ कुछ पोर्ट रखे हुए हैं, ये देखिए। तो पोर्ट में हमें क्या टिक करना है? Tick the pot on the top. सबसे ऊपर, सबसे टॉप पर जो पोर्ट है उसको टिक करना है। तो सबसे ऊपर ये पोर्ट है हमारा, तो इसको टिक करेंगे। नेक्स्ट पिक्चर में tick the animal at the bottom of the stairs. तो जो स्टेयर्स के बॉटम में जो एनिमल है, नीचे जो एनिमल है, उसको टिक करना है। तो कौन है यहाँ पर? ये हमारा है बॉटम में।
तो ये थी हमारी आज की वीडियो और चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिए और उसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना है, जिससे आने वाली वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएँ और आने वाले सभी वीडियोस भी आप तक पहुंच पाएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और लास्ट में यही कहूँगी, घर पर रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.